नमस्कार मित्रों आज का विशय एक श्लोक के उपर है जो सदा ही विवादित रहा है वह श्लोक है अहिंसा पर्मो धर्मा धर्म हिंसा तथैब चर अब कई सारे महाग्यानी लोग इस पर टिपणिया करते हैं कि यह श्लोक हिंदू धर्म ग्रंथों में है ही नहीं और इसके बचाव में कई सारे और श्लोक दिखाते हैं जिसमें अहिंसा की शिक्षादी है तो चलिए देखते हैं वह श्लोक कौन से हैं अनुशासन पर्व के अध्याय 116 का श्लोक 25 वा अर्थात अहिंसा परम धर्म है अहिंसा परम सन्यम है अहिंसा परम दान है और अहिंसा परम तप है फिर आगे अहिंसा परम यग्यस तत हिंसा परम फलम अहिंसा परम मित्र महिंसा परम सुखम अर्थात अहिंसा परम यग्य है, अहिंसा परम फल है, अहिंसा परम मित्र है और अहिंसा ही परम सुख है. इसके आतिरीक्त बनपर्व का अध्यार 207 से श्लोक 74 वा दिखाते हैं. अहिंसा परमो धर्म है सच्च सत्य प्रतिष्ठित है. सत्य कृत्वा प्रतिष्ठा तो प्रवर्तंते प्रवरित्य है. अर्थात अहिंसा और सत्य भाशन समस्त प्राणियों के लिए हितकर है. अहिंसा सबसे महान धर्म है, परन्तु वह सत्य में प्रतिष्ठित है, सत्य के ही आधार पर श्रेष्ट पुरुषों के सभी कार्य आरंभ होते हैं। इस तरह के कई सारे श्लोक महाभारत ग्रंथ में वर्नित है। परंतु धर्म हिंसा तथैवच यह श्लोक ग्रंथों में नहीं पाया जाता। इस तरह वह लोग अपना पक्ष रख कर आपको परिवर्तित करते हैं। क्योंकि आपने ग्रंथ पड़े नहीं होते हैं। अब आते मूल विशय पर यदि धर्म हिंसा तथैवच यह श्लोक हमारे ग्रंथ में नहीं है। तो यह श्लोक निंदा का पात्र है। और जो लोग इसका प्रयोग करते हैं वह भी अज्यानी है और निंदा का ही पात्र है। यदि आप ऐसा सोच रहे हो। तो कुछ समय रुको। और इस श्लोक के अर्थ पर ध्यान दो इसका अर्थ है। धर्मरक्षा के कारण की गई हिंसा उचित है। परन्तु आप कहोगे क्या इसका कोई ग्रंत प्रमान भी है। तो जी हाँ है भगवत गीता के दूसरे अध्याय के 31 वेश्लोक में कहा है। स्वधर्म मपी चावेक्षिन विकम्पितु मरहसी। धर्मयाध्य युद्धा च्रयोन्यत क्षत्रियस्यन विद्यते। अर्थात एक योध्धा के रूप में अपने कर्तवय को समझते हुए। तुम्हें विचलित नहीं होना चाहिए। वास्तव में एक योध्धा के लिए धार्मिक्ता को कायम रखने के लिए लड़ने से बहतर कोई कार्य नहीं है। फिर आदे कहा यद्रचया चौपपन्नम स्वर्गद्वारं पावरितम सुखिन। क्षत्रिया पार्थ लभनते युद्ध मीद्रशम। अर्थात ते पार्थ वे योध्धा धन्य हैं जिनके लिए धर्म की रक्षा के ऐसे अफसर बिना मांगे आते हैं जो उनके लिए दिव्य निवासों की सीधी खोल देते हैं। आगे 37 वेश लोप में कहा अर्थात तुम लड़ोगे तो या तो युद्ध के मैदान में मारे जाओगे और दिव्य लोप में जाओगे या तुम विजय प्राप्त करोगे और प्रित्वी पर राज्य का आनंद उठाओगे। इसलिए है कुंती पुत्र ग्रिड निश्चय के साथ उठो और युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। फिर 38 वेश लोप में कहा अर्थात जैपराजय, लाभानी और सुख दुख को समान समझ कर उसके बाद युद्ध के लिए तैयार हो जा। इस प्रकार युद्ध करने से तू पाप को नहीं प्राप्त होगा। इसके आतिरीक्त भगवान कृष्ण स्वयम चतुर्थ अध्याय के साथ वे और आठ वेश लोक में कहते हैं। अर्थात है अर्जुन, जब भी धर्म की हानी और अधर्म की व्रिद्धी होती है, उस समय मैं स्वयम प्रित्वी पर प्रकट होता हूँ। धर्मियों की रक्षा करने, दुष्टों का विनाश करने और धर्म के सिध्धान्तों को फिर से स्थापित करने के लिए मैं युग्युग में इस प्रित्वी पर प्रकट होता हूँ। इस से सिध्ध होता है यदी श्लोक भले ही मिलावती हो। परंतु न्याय संगत है। यदी आपको महाभारत ग्रंट से ही देखना है। तो शांतिपर्व के पंद्रहवे अध्याय के उन्चास और चौवन वे श्लोक में कहा है। लोग यात्रार्थ महेव धर्म प्रवचनम क्रितम अहिंस साधु हिंसेति श्रयान धर्म परिग्रह। जिसमें धर्म की रक्षा हो वह कार्य श्रिष्ठ मानना चाहिए। और चौवन वे श्लोक में कहा। अर्थात राजन शत्रों का वध करते समय आपके मन में दिन्ता नहीं आनी चाहिए भारत शत्रों का वध करने से करता को कोई पाप नहीं लगता अब इसी प्रकार आप भी सिक्के के दोनों और देखो तो आपको भी यह श्लोक सही प्रतित होगा अब हमारे देश भारत में महा भारत की कही सारी पांडुलिपिया प्राप्थ होती रही है तो हो सकता है किसी प्राचिन भाश्यकार ने यह श्लोक कह दिया हो नमस्कार हर हर महा देव